परिचय हाँ पिता जी तो आओ अपने इस नया ध्याय में हम अफकलज के अनुप्रयोगों के बारे में विस्तार से चर्चा करें उत्तेशे इस पाट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे राशी के परिवर्तन की दरपता लगाना फलनों के वर्थमान और हिरासमान अंतरालों का विश्लेशन करना एक वक्र पर स्पर्शरेखा का समी करन ग्याद करना एक वक्र पर अभी लंब का समी करन ग्याद करना अफकलनों का उप्योग करके मूलों का अनुमा लगाना एक फलन का उच्चिस्थ और निम्निस्थ का मान ग्याद करना एक बंद अंतराल में एक फलन का उच्चिस्थ और निम्निस्थ मान ग्याद करना राशी के परिवर्थन की दर अफकलच को एक फलन के परिवर्थन की तातकालिक दर द्वारा परिभाशित किया जाता है पर एक वस्तु की इस्थिती दर्शाता है, तब F-T समय T पर वस्तु की चाल को दर्शाता है, आईए एक उधारण लेते हैं, जहां परिमान समय के साथ बदलता है, यदी F-T बराबर जिवानों की संख्या है, तब F-T बराबर जनसंख्या वृत्थिदर है, यदी F-T बराबर रेडियो धर्मी पदार्थों की मात्रा है, तब F-T बराबर चै की तर है, उधारण धादू की एक वर्गाकार चादर की भुजा 3 सेंटिमीटर प्रती मिनट की दर से पढ़ रही है, यदी उसकी भुजा 10 सेंटिमीटर लंबी है, तब चादर का क्षिद्रफल किस दर से पढ़ेगा? हल, मान लिजिए कि समय T पर चादर की भुजा X है, तथा A क्षिद्रफल है, तो ये दिया गया है कि Dx बटा dt बराबर 3 सेंटिमीटर प्रती मिनट, इसे समी करण 1 से चिनित करें, तथा A बराबर X वर्ग को समी करण 2 से चिनित करें, समी करण 2 का T के सापेक्ष अवकलंद करते हैं, तो हमें प्राप्त होगा, D A बटा dt बराबर 2X गुणा D X बटा dt, समी करण 1 से D A बटा dt बराबर 6X, अब शेद्रफल के परिवर्तन की तर यदी X बराबर 10 सेंटिमीटर है, तब X पर D A बटा dt बराबर 10 होगा, जो की बराबर होगा 6 गुणा 10 अर्थात, 60 वर्ग सेंटिमीटर प्रती मिनट के, वर्दमान और हिरासमान फलन एक फलन F एक खुले अंतराल आई पर वर्दमान होता है, यदी X2 से छोटे अंतराल X1 में कोई दो संख्याएं X1 और X2 के लिए F X1, F X2 से छोटा या पराबर है को इंगित करती हैं, एक फलन F एक खुले अंतराल आई पर वर्दमान होता है, यदी X2 से छोटे अंतराल X1 में कोई दो संख्याएं X1 और X2 के लिए F X1, F X2 से बड़ा या पराबर है को इंगित करती हैं, एक फलन F एक खुले अंतराल आई पर निरंतर वर्दमान होता है, यदी X2 से छोटे अंतराल X1 के साथ आई के अंतरगत ततेक X1, X2 के लिए हमारे पास F X1, F X2 से छोटा है, जिसकार्थ है X के बढ़ने से F X बढ़ेगा, एक फलन F एक खुले अंतराल आई पर निरंतर हिरासमान होता है, यदी X2 से छोटे अंतराल X1 के साथ आई के अंतरगत प्रतेक X1, X2 के लिए हमारे पास F X1, F X2 से बढ़ा है, जिसकार्थ है X के बढ़ने से F X घटेगा, फलन जो ना ही वर्थमान है और ना ही हिरासमान है, आईए एक उधारन लेते हैं, नीचे दिया गया फलन है Y पराबर कॉस X, प्रमे, माना की F एक बंद अंतराल A, B पर सतत है, तथा खुले अंतराल A, B पर अफकलन किया जा सकता है, तब F बंद अंतराल A, B में पर्धमान होता है, यदि खुले अंतराल A, B के अंतरगत प्रतेक X के लिए F डैश X शुने से पड़ा है, एफ बंद अंतराल A, B में पर्धमान है, यदि खुले अंतराल A, B के अंतरगत प्रतेक X के लिए F डैश X शुने से छुटा है, F बंद अंतराल A, B में एक अचर फलन है, यदि खुले अंतराल A, B के अंतरगत हर X के लिए F-X शूने के बराबर है उधारण A का मान ग्यात कीजिए, जिसके लिए F-X बराबर X वर्ग घटा 2AX जमा 6 निरंतर वर्दमान हो, जब X शूने से बड़ा है हल, हमें क्या थै, F-X बराबर X वर्ग घटा 2AX जमा 6 F-X का X के सापेक्ष अफगलन करते है, F-X बराबर 2X घटा 2A बराबर 2 कुणा X घटा A F-X शूने से बड़ा है, यदी 2 गुणा X घटा A शूने से बड़ा है अत्वा यदि X A से बड़ा है अत्यव A 0 से बड़ा या बढ़ापर है क्योंकि X 0 से बढ़ा है स्पर्शरेखा और अभी लंबर माना की Y परापर F X X के सापेक्ष Y का अफकलज अर्थात X 1 Y 1 पर DY बटा DX X 1 Y 1 पर वक्र Y बराबर X के F के लिए स्पर्शरेखा की धलान को प्रदशित करता है तब X 1 Y 1 पर वक्र के लिए स्पर्शरेखा का समेकरान Y घटा Y 1 बराबर X 1 Y 1 पर DY बटा DX X घटा X 1 होता है जैसा कि हम जानते हैं कि संपर्गिस्थल पर अभी लंब रेखा स्पर्शरेखा के लंबवत होती है अतैव X 1 Y 1 पर अभी लंब की धलान X 1 Y 1 पर घटा 1 बटा DY बटा DX होता है X 1 Y 1 पर वक्र Y पराबर X के F के लिए अभी लंब का समिकरन Y घटा Y 1 बड़ाबर X 1 Y 1 पर घटा 1 बटा DY बटा DX गुणा X घटा X 1 होता है विशेश इस्थिति यदि स्पर्श रेखा की धाल 0 हो तब 10 थीटा बड़ाबर 0 एवं इसलिए थीटा बड़ाबर 0 जिसका तादपर है कि स्पर्श रेखा X अक्ष के समानांतर होती है अता बिंदू X 1 Y 1 पर स्पर्श रेखा का समिकरन Y बड़ाबर Y 1 के द्वारा दिया जाता है यदि थीटा का मान पाई बड़ा 2 के समतुल्ले होता है तब 10 थीटा का मान अनंत के समतुल्ले होगा जिसका तादपर है कि स्पर्श रेखा X अक्ष के लंबवत है अर्थात Y अक्ष के समानांतर है इसलिए X 1, Y 1 पर स्पर्श रेखा का समिकरण X बराबर X 1 द्वारा दिया जाता है उधारण वक्र के लिए स्पर्श रेखा और अभी लंब की धलान ग्याद कीजिए एक बटा दो एक बटा दो पर वर्गमोल X जमा वर्गमोल Y बराबर एक हल वक्र का समिकरण वर्गमोल X जमा वर्गमोल Y बराबर एक है इसे समिकरण एक से चिन्यत करें X के सापेक्ष समिकरण एक का अवकलन करने पर हमें प्राप्त होता है एक बटा दो गुणा वर्गमोल X जमा एक बटा दो गुणा वर्गमोल y गुणा dy बटा dx बराबर 0 अथवा dy बटा dx बराबर घटा वर्कमोल y बटा x अतैव 1 बटा 2 1 बटा 2 पर स्पर्श रेखा की ठाल घटा वर्कमोल 1 बटा 2 बटा 1 बटा 2 बराबर घटा 1 है तथा 1 बटा 2 1 बटा 2 पर वक्र के लिए अभी लंब की ठाल घटा 1 बटा घटा 1 बटा 1 बड़ाबर 1 है सन्निकटन x के सापेक्ष fx का अफगलज इस प्रकार परिभाशित किया जाता है f' x लगभग fx जमा डेल्टा x घटा fx बटे डेल्टा x के बराबर है ये इंकित करता है कि f' x जमा डेल्टा x बराबर f' x जमा डेल्टा x गुणा f' x जो f' x जमा डेल्टा x का सन्निकट मान कहलाता है उधारण अफकलन का उप्योग करते हुए 9996 के चतुर्थु मूल का सन्निकट मान ग्यात कीजिए हल हम जानते हैं कि 9996 पराबर है 10,000 घटा 4 के जो की बराबर होगा 10 की घट 4 घटा 4 के चलिए माना की x बराबर 10 की घट 4 और डेल्टा x बराबर घटा 4 है अतैव x जमा डेल्टा x बराबर 9996 होगा माना की y बराबर x की घट 1 घटा 4 जो की बराबर है 10 की घात 4 गुणा 1 बटा 4 के, जो पराबर होगा 10 के, अतैव dy बटा dx बराबर है 1 बटा 4 गुणा x की घात घटा 3 बटा 4 के, अतैव y जमा डेल्टा y बराबर डेल्टा x गुणा dy बटा dx जमा y है, अभी सूत्र में मान रखने पर हमें 996 का चतुर्थ मूल बराबर घटा 4 गुणा 1 बटा 4 गुणा x घात 3 बटा 4 जमा 10 पराब्त होगा, इसकी करना करके, हल करने पर हमें 9.999 प्राब्त होगा, अता 9996 के चतुर्थ मूल का सन्निकट मान 9.999 है, उचिस्ट और निमनेश्ट एक फलन का उचिस्ट मान, एक फलन का उचिस्ट मान वो होता है, जो बिंदू के पास बिंदू के दोनों तरफ किसी भी अन्ने मान से अधिक्तम होता है, इसे सापेक्ष उचिस्ट कहा जाता है, सापेक्ष उचिस्ट माना की Fx फलन एक वास्तविक मान वाला फलन है, तथा Fx के प्रांद में C एक अभियंतर बिंदू है, तब X बराबर C पर Fx एक सापेक्ष उचिस्ट कहलाता है, यदि H के सभी धनात्मक तथा रनात्मक मानों के लिए जहां Fc, F of, C जमा H से बड़ा है, परियाप्त छोटा हो, एक फलन का निमनिश्ट मान वो होता है, जो बिंदू के ठीक पास, बिंदू के दोनों तरफ, किसी भी अन्ने मान से निमनितम होता है, इसे सापेक्ष निमनिश्ट कहा जाता है, सापेक्ष निमनिश्ट माना की Fx फलन एक वास्तविक मान वाला फलन है, तथा Fx के प्रांद में C एक अभियंतर बिंदू है, तब X बराबर D पर Fx एक सापेक्ष निमनिश्ट कहलाता है, यदि H के सभी धनात्मक तथा रनात्मक मानों के लिए जहां Fd, F of D जमा H छुटा है, परियाप्त छुटा हो, प्रथम अफकलज परीक्षन, एक फलन का प्रथम अफकलज, अर्थात F-X ग्याद कीजिए, दो, प्रथम अफकलज को 0 के बराबर मानते हैं, अर्थात F-X बराबर 0 तथा वास्तविक मूलों के लिए परिडामी समीकरण को हल करते हैं, अर्थात माना की X बराबर C, D इत्यादी, ये उचिष्ट और निमनिश्ट के बिंदु हैं, तीन, माना की X बराबर C, इन में से कोई बिंदु हैं, यदि F-X की राशी धनात्मक से त्रनात्मक हो जाती है, अर्थात X, C, C के नस्दीक से छुटा है, के लिए F-X 0 से बढ़ा है, तथा X, C, C के नस्दीक से बढ़ा है, के लिए F-X 0 से छुटा है, तब X बराबर C, सापेक्ष उच्चिस्ट का एक बिंदु है, यदि F-X की राशी धनात्मक से धनात्मक हो जाती है, अर्थात X, C, C के नस्दीक से छुटा है, के लिए F-X 0 से छुटा है, तथा X, C, C के नस्दीक से पढ़ा है, के लिए F-X 0 से बढ़ा है, तब X बराबर C, सापेक्ष निम्निष्ट का एक बिंदु है, 4. यदि F-X की राशी नहीं बदलती है, तब C, ना तो सापेक्ष उचिस्ट का कोई बिंदु है, और ना ही सापेक्ष निम्निष्ट का कोई बिंदु है, इस तरहा का बिंदु, नति परिवर्तन बिंदु कहलाता है, उचिस्ट और निम्निष्ट दितिये अफकलज परिक्षान, माना की F अंतराल I पर परिभाशित एक फलन है, तथा C I के अंतरगात आता है, माना की F C पर दो बार अफकलनिय है, तब X बराबर C के सापेक्ष उचिस्ट का एक बिंदु है, यदि F-C बराबर 6 ने, तथा F-C 0 से छोटा है, F-C का मान, F के सापेक्ष उचिस्ट मान होता है, X बराबर C सापेक्ष निमनिश्ट का एक बिंदु है, यदि F-C बराबर 0 हो, तथा F-C 0 से बड़ा हो, F-C का मान, F का सापेक्ष निमनिश्ट मान होता है, परीक्षन विफल हो जाता है, यदि F-C बराबर 0 है, तथा F-C बराबर 0 है, इस इस्थिती में हम प्रथम अफकलज परीक्षन का उप्योग करके क्याद करते हैं कि सीट एक सापेक्ष उचिस्ट, सापेक्ष निमनिश्ट, अथवा नतीब परिवर्तन का बिंदु है, एक बंद अंतराल में फलन का उचिस्ट और निमनिश्ट मान, फलन का उचिस्ट मान, यदि एक बंद अंतराल A, B पर फलन F-X को परिभाशित किया जाता है, तब इस फलन को X बराबर C पर निर्पेक्ष या व्यपक उचिस्ट वाला एक फलन कहा जाता है, तथा C, A, B के अंतरगत आता है, यदि A, B के अंतरगत सभी X के लिए F-X, F-C से छोटा क्या पराबर हो? फलन का निम्निष्ठ मान यदि एक बंद अंतराल A, B पर एक फलन F-X को परिभाशित किया जाता है, तब इस फलन को X बराबर D पर एक निम्निष्ठ वाला फलन कहा जाता है, तथा D, A, B के अंतरगत आता है, यदि A, B के अंतरगत सभी X के लिए F-X, F-D से पढ़ा या पराबर हो? प्रमय, माना की F एक बंद अंतराल A, B पर एक सतत फलन है, तब F निरपेक्ष उच्चिस्ठ मान होता है, तथा F, A, B में कम से कम एक बार इसे ग्रहन करता है, प्रमय, माना की F एक बंद अंतराल A, पर एक अफ कलच फलन है, तथा माना की C, A का कोई आंतरिक बिंदू है, तब F-C बराबर चूने होता है, यदि F, C पर अपना निरपेक्ष उच्चिस्ठ मान प्राप्त करें, F-C बराबर चूने होता है, यदि F, C पर अपना निरपेक्ष निरपेक्ष उच्चिस्ठ मान प्राप्त करें, कारे नियम, चरण एक, अंतराल में F के सभी महतपून बिंदू ग्याद कीजिए, अर्थात बिंदू X ग्याद कीजिए, जहां या तो F-C बराबर चूने है, या F अफकलनिये नहीं है, चरण दो, अंतराल के अंतबिंदू लें, चरण तीन, अंतबिंदू में F के मान का परिकलन कीजिए, चरण चार, परिकलन मानों में से F के उचिस्ठ और निमनिस्ठ मान को पहचाने, ये उचिस्ठ मान F का निरपेक्ष उचिस्ठ मान होगा, तथा निमनिस्ठ मान F का निर पेक्ष निम्निष्ट मान होगा। पेक्ष निम्निष्ट बिंदूं को ग्याद कीजिए। हल। हम निम्निफलन को हल करके 6 गुणा एक्स वर्ग घटा 3 एक्स घटा 4 प्राप्त करेंगे। अब हम समीकरण का गुणंखंड इस प्रकार कर सकते हैं। 6 गुणा एक्स घटा 4 गुणा एक्स जमा 1। एफ डैश एक्स बरापर 0 ये इंगित करता है कि एक्स बरापर 4 एक्स बरापर घटा 1 है। अब जब एक्स बरापर 4 है तब एक्स चार से छोटा है। ये इंगित करता है कि एक्स डैश एक्स शून से छोटा है। एक्स चार से बड़ा है ये इंगित करता है कि एक्स डैश एक्स शून से बड़ा है। अतैव x बराबर 4 पर fx सापेक्ष निमनिच्ठ है, जब x बराबर घटा 1 है, तब x घटा 1 से छुटा है, ये इंगित करता है कि f'x 0 से बड़ा है, x घटा 1 से बड़ा है, ये इंगित करता है कि f'x 0 से छुटा है, अतैव x बराबर घटा 1 पर fx सापेक्ष निमनिच्ठ है, उधारण, एक 20 सेंटिमीटर लंबे तार को दो भागों में किस तरह विभाजित किया जाना चाहिए, कि यती एक भाग को वर्ग में तथा दूसरे भाग को वृत में इस तरह मोड़ा जाता है, कि उन दो समतल आकृतियों के शित्रफल का योगफल निमनिच्ठ हो, हल, माना की एक भाग एक्स है, तब दूसरा भाग 20 घटा एक्स होगा, माना की एक्स वर्ग का परिमाप है, तथा 20 घटा एक्स वृत्ति की परिदी है, तब कुल क्षित्रफल होगा, ए पराबर एक्स बटा चार संपून वर्ग जमापाई कुणा बीस घटा एक्स बटा दो पाई संपून वर्ग है, जो की पराबर होगा, एक्स वर्ग बटा सोला जमापीस घटा एक्स वर्ग बटा चार पाई के, अतैव डी ए बटा डी एक्स बडाबर एक्स बटा आठ घटा बीस घटा एक्स बटा दो पाई, चरम मानों के लिए डी ए बटा डी एक्स बडाबर शून ने, ये इंगित करता है कि एक्स बटा आठ घटा बीस घटा एक्स बटा दो पाई बडाबर शून ने है, ये इंगित करता है कि पाई कुणा एक्स घटा अस्सी जमा चार एक्स बडाबर शून ने, ये इंगित करता है कि एक्स बडाबर अस्सी बटा पाई जमा चार, इसके अलावा, डी दो ए बटा डी एक्स बटा बडाबर एक बटा आठ जमा एक बटा दो पाई शून से बडा है, इस परकार दो समतल आकृतियों का खित्रफल निमनिश्ठ होगा, जब एक्स बडाबर अस्सी बटा पाई जमा चार हो, एक वर्क बनाने वाले भाग की बटा पाई जमा चार है, तब दूसरे भाग की बटा पाई जमा चार, जो की बराबर है बीस बटा पाई जमा चार के, इस प्रकार भागों की लंबाई होनी चाहिए 80 बटा पाई जमा 4 cm और 20 पाई बटा पाई जमा 4 cm क्या आप जानते हैं सर आईसेक न्यूटन ने अफकलच के विकास में बहुत बड़ा योगदान दिया है गोट फ्रेद विलहेम लेबनीज एक जर्मन दार्शनिक गणी तग्य और तर्क शास्त्री थे जिन्होंने सौव लंबन से कलन का विकास किया सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में तोहराएं एक अफकलच को इस तरह से परिभाशित किया जा सकता है कि ये एक फलन की तातकालिक परिवर्थन की दर देता है फलन एफ एक खुले अंतराल आई पर वर्थमान होता है यदि एकस दो से छोटे अंतराल एकस एक में कोई दो संख्याएं एकस एक और एकस दो के लिए एकस एकस दो से छोटा या बराबर है को इंगित करती है फलन एफ एक खुले अंतराल आई पर वर्थमान होता है यदि एकस दो से छोटे अंतराल एकस एक में कोई दो संख्याएं एकस एक और एकस दो के लिए एफ एकस एक एफ एकस दो से बड़ा या पराबर है को इंगित करती है खुले अंतराल आई पर एक फलन एफ निरंदर वर्दमान होता है। यदि एकस दो से छोटे अंतराल एकस एक के साथ आई के अंतरगत प्रतेक एकस एक एकस दो के लिए हमारे पास एकस एकस दो से छोटा हो। इसका तात पर ये है कि यदि x बढ़ता है तब fx बढ़ेगा। खुले अंतराल आई पर एक फलन f निरंतर हिरासमान होता है। यदि x2 से छोटे अंतराल x1 के साथ आई के अंतरगत प्रतेक x1, x2 के लिए हमारे पास fx1, fx2 से बढ़ा हो। इसका तात पर ये है कि यदि x बढ़ता है तब fx घटेगा। बिंदू x1, y1 पर वक्र y बराबर fx के लिए स्पर्श रेखा का समिकरण है। y घटा y1 बराबर बिंदू x1, y1 पर dy बटा dx गुणा x घटा x1, बिंदू x1, y1 पर वक्र y बराबर fx के लिए अभी लंबर का समिकरण है, y घटा y1 बराबर बिंदू x1, y1 पर घटा 1 बटा dy बटा dx गुणा x घटा x1, fx जमाद डेल्टा x का निर्पेक्ष मान है, fx जमाद डेल्टा x गुणा f-x, माना की फलन fx वास्तविक मानों वाला फलन है, तथा c fx के प्रांथ में कोई आंतरिक बिंदू है, तब fx को x बराबर c पर एक सा बेक्ष उच्चिस्थ कहा जाता है, यदि h के सभी धनात्मक और धनात्मक मानों के लिए, जहां fc, fc जमाद h से बड़ा हो, परियाप्द छोटा हो, माना की फलन fx एक वास्तविक मानों वाला फलन है, तथा c fx के प्रांथ में कोई आंतरिक बिंदू है, तब x बराबर d पर fx को एक सा बेक्ष निम्निश्थ कहा जाता है, यदि h के सभी धनात्मक और धनात्मक मानों के लिए, जहां fd, fd जमा h से छोटा हो, परियाप्द छोटा हो, यदि fx एक बन अंतराल, a, b पर परिभाशित कोई फलन है, तब x बराबर c पर इस फलन को निरपेक्ष उच्चिस्थ कहा जाता है, तथा c, a, b के अंतरगत आता है, यदि a, b के अंतरगत सभी x के लिए fx, fc से छोटा या पराबर हो, यदि fx एक बन अंतराल, a, b पर परिभाशित कोई फलन है, तब x बराबर d पर इस फलन को निरपेक्ष उच्चिस्थ कहा जाता है, तथा d, a, b के अंतरगत आता है, यदि a, b के अंतरगत सभी x के लिए fx, fd से बढ़ा या पराबर हो, माना की f एक बन अंतराल, i पर, a, b पर एक संतरगत फलन है, तब f निरपेक्ष उच्चिस्थ कमान होता है, तथा f, i में कम से कम एक बार इसे ग्रहन करता है, इसके अलावा, f निरपेक्ष उच्चिस् तथा f, i में कम से कम एक बार इसे ग्रहन करता है, माना की f बन अंतराल, i पर, एक अफकलज फलन है, तथा माना की c, i का कोई अंतरिक बिंदू है, तब f' c पर अपना निरपेक्ष उच्चिस्थ मान ग्रहन करे, f' c बराबर 0 है, यदि f' c पर अपना निरपेक्ष उच्चिस्थ किमान ग्रहन करे,